Hello students, स्वागत है आपका मेरा YouTube channel Navodayan chemistry classes में। मेरा नाम है जॉन सक्सेना। सो स्टूडेंट, जैसे आपको पता होगा पिछले lecture हम लोगों ने isomerism के बारे में पढ़ना शुरू किया था और देखा था कि किस प्रकार से जो स्क्वायर प्लेनर और ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स कंपाउंड जो होते हैं उनमें कौन कौन से isomerism पाए जाते हैं। हम लोगों ने उनका एक छोटा सा इंट्रोडक्शन भी लिया था और लास्ट टाइम हम लोगों ने जो टॉपिक पढ़ा था वो था ज्योमेट्रिकल isomerism को वो किस प्रकार से पाया जाता है, उसके कितने टाइप्स होते हैं। हम लोगों ने पढ़ा था कि सिस ट्रांस isomerism जो होता है वो पाया जाता है और फेक मारा isomerism पाया जाता है। तो उसी कड़ी हम लोग आज आगे बढ़ रहे हैं और जो दूसरा टाइप का स्टीरियो isomerism जो है उसके बारे में हम लोग पढ़ने वाले हैं, जिसका नाम है optical isomerism. सो स्टूडेंट्स, बिना देर के आज की वीडियो को शुरू करते हैं और पढ़ना शुरू करते हैं optical isomerism के बारे में। सो स्टूडेंट्स देखिए, optical isomerism समझने पहले हम लोग कुछ थोड़े से बेसिक टर्म्स जो होते हैं उनको जानना जरूरी है, क्योंकि जो optical isomerism जो होता है उसमें जो उसकी डेफिनेशन जो आती है उसमें इन टर्म्स का यूज़ हुआ करता है और अगर हमको वो टर्म्स ही नहीं पता होंगी तो फिर हम इसकी डेफिनेशन को सही से क्लिक नहीं कर पाएंगे। ठीक है, तो देखिए सबसे पहले मैं हम लोग को जानना जरूरी है। देखिए लाइट जो होती है, किसी कोई भी लाइट जो होती है वो जनरली दो टाइप की होती है। अगर फिजिक्स के अकॉर्डिंग देखा जाए, पहली लाइट जो होती है, पहले लाइट का पहला क्लासिफिकेशन जो होता है उसे बोलते हैं पोलराइज्ड लाइट, और इसी का सेकंड टाइप जो होता है उसे बोलते हैं अनपोलराइज्ड लाइट। ठीक है, ये हम अकॉर्डिंग टू फिजिक्स बता रहे हैं या फिर आप, आप समझ सकते हैं इसमें ऑप्टिक्स जो हुआ करती है उसके अकॉर्डिंग यहाँ पे बात कर रहे हैं। देखिए इन दोनों में डिफरेंस क्या हुआ करता है आप यह समझ लीजिए। यहाँ पे कोई एक लाइट सोर्स को लेट कर लीजिए, मान लीजिए एक लाइट सोर्स है और यहाँ से इसके जो पार्टिकल्स जो होते हैं, हम लोग जानते हैं कि जो डी ब्रोगली रिलेशनशिप जो था उसके अकॉर्डिंग क्या हुआ करता है कि लाइट जो होती है वो दोनों के फॉर्म में ट्रेवल करती है। फॉर एग्जाम्पल अगर यहाँ पे लेट कर लेते हैं, यहाँ पर ये एक वेव के फॉर्म में यहाँ पे ट्रेवल कर रही है, इसका मतलब क्या होगा, ये वेव जो होगी ये बहुत छोटे छोटे एनर्जी या फिर लाइट के पार्टिकल से मिलकर बनी होती थी। हम लोगों ने पढ़ा था इस चीज़ के बारे में, जिसे हम लोग बोलते हैं फोटॉन्स। सिमिलरली यहाँ पर हम जिस चीज़ के बारे में बात करने वाले हैं वो भी ये चीज़ है कि यहाँ पर लाइट वेव जो ट्रेवल कर रही है वो ज़्यादा कुछ नहीं है, सिर्फ ये किससे मिलकर बनी हुई है, फोटॉन के पार्टिकल से मिलकर बनी है। और अगर आप अगर ध्यान से देखेंगे तो कोई भी लाइट वेव जो होती है वो कैसे प्रोपेगेट करती है, जब उसके जो फोटॉन पार्टिकल्स जो होते हैं वो अपनी ही जगह पर ऊपर नीचे जो होते हैं वो ऑसिलेट करते रहते हैं। आपको बात समझ में आ रही है? ठीक है, तो देखिए यहाँ पर क्या हो रहा है, अगर मान लीजिए जितने भी लाइट के पार्टिकल्स होते हैं, यहाँ पे दूसरे डायग्राम से समझने की कोशिश करते हैं, अगर किसी भी लाइट सोर्स से निकलने वाले लाइट वेव के जो पार्टिकल्स या फिर फोटॉन्स जो होते हैं उनका जो वाइब्रेशन जो होता है वो अगर एक ही प्लेन में हो रहा है तब उस प्रकार के लाइट को बोला जाता है पोलराइज्ड लाइट। दोबारा रिपीट कर देते हैं, मान लीजिए ये एक लाइट लाइट वेव जा रही है, उसके बहुत ढेर सारे पार्टिकल्स हैं, ठीक है, अब अगर ये सारे के सारे एक ही प्लेन में प्रोपेगेट करें तब इसको बोला जाएगा पोलराइज्ड लाइट। मतलब कि कहने का ये है, अगर मान लीजिए यहाँ पर ये छोटे से इनका प्लेन जो है हर पार्टिकल का अलग अलग है, वो अपनी मर्जी से ऑसिलेट कर रहा है, मतलब उनमें कोई भी सिमेट्री नहीं पाई जा रही है, तो वो वाली लाइट कैसी कहलाएगी, अनपोलराइज्ड लाइट। तो आपको रिपीट कर देते हैं, the light in which all the particles oscillate in a same phase और in a same plane are is called as the polarised light. समझ में आ रही है आपको बात है? वही चीज यहाँ पर भी अप्लाई कर देनी है। एक ऐसा लाइट सोर्स या फिर ऐसे एक ऐसी लाइट जिसमें जितने भी उसके पार्टिकल्स जो होते हैं अगर वो सारे के सारे एक ही फेज में वाइब्रेट कर रहे होते हैं, एक ही प्लेन में वाइब्रेट कर रहे होते हैं तब उसको बोलते हैं पोलराइज लाइट। और दूसरी बात क्या हुआ करती है, ये जिस प्लेन में वाइब्रेट कर रहे होते हैं, फॉर एग्जाम्पल मान लीजिए हम अगर यहाँ पे एक एक्सिस ड्रॉ कर देते हैं, लेट कर लीजिए ये एक्स एक्सिस है, ये वाई एक्सिस है और ये जेड एक्सिस है, और मान लीजिए कोई लाइट लाइट वेव जो है वो एक्स एक्सिस के अलॉन्ग प्रोपेगेट कर रही है और उसकी तो फिर उसमें वो लाइट कैसी है, पोलराइज लाइट है, और उसके जो पार्टिकल्स जो है उन पार्टिकल्स का वाइब्रेशन जो है वो ऐसे ऐसे हो रहा है, मतलब कि उसमें एक्स एक्सिस के अलोंग ही हो रहा है। तो अगर मान लीजिए हम इस प्लेन के बारे में बात करें, इनका प्लेन ऑफ पोलराइजेशन क्या कहलाएगा, यहाँ पर एक्स वाई प्लेन जो है वो कहलाएगा ये वाली लाइट का प्लेन ऑफ पोलराइजेशन। हमने यहाँ पे टर्म का यूज किया, इसका नाम है प्लेन ऑफ पोलराइजेशन। का मतलब क्या होता है, मतलब कि वो प्लेन जिसमें पार्टिकल्स जो हो रहे हैं वो वाइब्रेट कर रहे हैं, फिर जो ऑसिलेट कर रहे हैं उस प्लेन को ही बोला जाता है प्लेन ऑफ ऑसिलेशन या फिर प्लेन ऑफ वाइब्रेशन। इसका दूसरा नाम जो होता है उसको बोलते हैं कि प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट, क्योंकि पोलराइज लाइट के बारे में पढ़ रहा है करके तो इसको बोला जाता है प्लेन ऑफ पोलराइज लाइट। तो आपको अब रिपीट कर देते हैं, अब तक आपको क्या बताया है कि एक ऐसी लाइट जिसमें जितने भी पार्टिकल्स होते हैं वो सारे के सारे एक प्लेन एक फेज में वाइब्रेट करते हैं, उस लाइट को बोला जाता है पोलराइज लाइट। दूसरी बात, जो ऐसी लाइट जिसमें पार्टिकल्स जो होते हैं वो किसी भी प्रकार से कैसे भी ऑसिलेट करते रहते हैं, हर दिशा में ऑसिलेट करते हैं, उस प्रकार लाइट को बोला जाता है अनपोलराइज लाइट। और जिस प्लेन के अलोंग पोलराइज लाइट के पार्टिकल्स वाइब्रेट करते हैं उस प्लेन को बोला जाता है प्लेन ऑफ पोलराइजेशन। समझ में आ रही है आपको बात है? तो ये कुछ बेसिक्स नॉलेज हो गया है। अब हमने आपको बता दिया है कि पोलराइज लाइट क्या हुआ करती है, ठीक है। अब देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि हमारा जो optical isomerism जो होता है उसमें इसमें होता क्या है, ठीक है। थोड़ा समझने की कोशिश करते हैं इस बारे में हम लोग हैं। सो बच्चों देखिए यहाँ पर आपको एक थोड़ा एग्जांपल समझाने की कोशिश करते हैं। यहाँ पर है लेट कर लीजिए ये हमारे पास एक लाइट वेव ट्रेवल कर रही है और ये लाइट वेव जो होती है ये एक पोलराइज लाइट है। मतलब यहाँ पे हम मेरे कहने का क्या यहाँ पर है, जो पार्टिकल्स होंगे जाहिर सी बात है वो एक ही प्लेन में ऑसिलेट कर रहे होंगे, उनका प्लेन जो होगा वो कॉमन होगा, सिंपल सी बात यहाँ पर है। अब हुआ क्या, मतलब कि साइंटिस्ट में समझ लीजिए एक एक्सपेरिमेंट टाइप का है, हुआ क्या था, मतलब कि मान लीजिए एक हमने बीकर लिया है और एक इस बीकर में एक कंपाउंड रखा हुआ है, कोई भी केमिकल कंपाउंड रखा हुआ है और इसके अंदर से ये पोलराइज लाइट जो है इसको यहाँ से पास कराया गया। पास कराने के बाद में जो दूसरी ऑपोजिट साइड जो थी इसके यहाँ पर, इसके यहाँ पर एक डिवाइस रखा गया जो कि पोलराइज, जो पोलराइज लाइट जो होती है उसको कैच करेगा या फिर इसको रिसीवर समझ लीजिए, और इस रिसीवर को बोला जाता है यहाँ पर पोलरीमीटर, ठीक है। वो डिवाइस जो कि प्लेन ऑफ पोलराइज के डिटेक्शन को या फिर उसके मेजरमेंट को कैलकुलेट करता है, उस डिवाइस को बोला जाता है पोलरीमीटर। तो हुआ क्या, जब यहाँ से लाइट ये पास हुई जा करके, तब यहाँ पर जब उसने पोलरीमीटर इसको डिटेक्ट किया तो ऐसा पाया गया कि अब यहाँ पर अगर मान लीजिए अब देख लीजिए प्लेन ऑफ पोलराइजेशन जो हो रहा है उसके मतलब जो पार्टिकल्स जो वाइब्रेट हो रहे हैं वो प्लेन के एग्जैक्टली परपेंडिकुलर हो रहे हैं। तो बाद में जब यहाँ से ये इस, इस वाई कंपाउंड से पास थ्रू हुए तो ये पता चला कि ये जो पार्टिकल्स का वाइब्रेशन जो था फिर उनका प्लेन जो था वो थोड़ा सा राइट साइड के लिए फिर हम बोल सकते हैं क्लॉकवाइज डायरेक्शन में थोड़ा सा रोटेट हो गया है। दोबारा रिपीट कर देते हैं, मतलब हमने एक ऐसा केमिकल कंपाउंड दिया जिसके अंदर से जब पोलराइज लाइट जो थी जब उसको पास किया गया तब उसमें जो प्लेन जो प्लेन पोलराइजेशन जो था उसमें हल्का सा टिल्ट आ गया, मतलब कि वो एक डायरेक्शन में लिए टिल्ट हो गया, हल्का सा झुक गया, मुड़ गया उसमें, ठीक है। अब देखिए ये कंपाउंड जो होता है इसका मतलब क्या होगा, यहाँ पर इसमें इसके अंदर से कोई ना कोई प्रॉपर्टी पाई जा रही थी जिसकी वजह से इसने यह प्रॉपर्टी यहाँ पर शो कर दी कि उसने प्लेन ऑफ पोलराइजेशन को ही रोटेट कर दिया है। तो ये जो प्रॉपर्टी होती है इसी को बोला जाता है ऑप्टिकल एक्टिविटी, ठीक है। और ये जो ऐसे कंपाउंड जो होते हैं इनको बोला जाता है ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड। तो आपको बात समझ में आ रही होगी कि वो कंपाउंड जो कि प्लेन ऑफ पोलराइजेशन को किसी भी डायरेक्शन में रोटेट कर देते हैं, मतलब उनके अंदर कोई ना कोई चेंज ले आते हैं, इस प्रकार के कंपाउंड्स को क्या बोला जाता है, ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स। और ऐसा जो आइसो, ऐसे जो हमने ऑब्जर्वेशन जो करी है इसको बोला जाता है ऑप्टिकल एक्टिविटी। समझ में आ रही है आपको बात है। अब देखिए आगे बढ़ते हैं, हमारा जो मेन टॉपिक जो होता है उसमें समझने की कोशिश करते हैं। देखिए optical isomerism हमने आपको बता रहा है कि isomerism माने क्या होता है कि अगर एक कंपाउंड जो होता है वो एक या फिर एक से अधिक फॉर्म में एग्जिस्ट करता है लेकिन उसका केमिकल फॉर्मूला एग्जैक्टली सेम रहता है। सिमिलरली ऐसे कुछ कंपाउंड्स पाए गए हैं जिनका जिनका फॉर्मूला एग्जैक्टली एग्जैक्टली सेम था लेकिन वो एक से ज्यादा फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकते थे, एक से ज्यादा स्ट्रक्चर्स में एग्जिस्ट कर सकते थे और दोनों के दोनों स्ट्रक्चर की ऑप्टिकल एक्टिविटी अलग अलग पाई गई है। मतलब क्या है, आप लेट कर लीजिए हमारे पास एक कंपाउंड है और उसके दो और उसके दो मतलब उसमें आइसोमर एग्जिस्ट करते हैं। लेट कर लीजिए हमारा ये उसका ए आइसोमर है और ये उसका बी आइसोमर है। तो हुआ क्या, और दोनों की ऑप्टिकल एक्टिविटी हमने आपको बताया वो अलग अलग है। अब मान लीजिए अगर यहाँ पर इस वाले कंपाउंड से प्लेन क्या कहते हैं पोलराइज लाइट को पास किया गया तो इसने यहाँ पे इसको डिटेक्ट किया गया पोलरीमीटर के द्वारा, तब ये पाया गया कि जो प्लेन ऑफ पोलराइजेशन जो है वो क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट हुआ है। समझ में आ रही है आपको बात है। और वहीं जब दूसरे कंपाउंड से पोलराइज लाइट को पास किया गया तो ऐसा पाया गया कि ये जो कंपाउंड जो है इसने प्लेन ऑफ पोलराइजेशन को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दिया। मतलब यहाँ पर क्या हुआ, एक ही कंपाउंड के दो आइसोमर पाए गए लेकिन उनमें से एक जो है उसने प्लेन ऑफ पोलराइजेशन को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दिया और दूसरे वाले ने एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दिया। हुआ क्या, आप देखिए हम लोग यहाँ पर डिफरेंस तो जान पा रहे हैं कि यहाँ पर एक ही कंपाउंड में दो isomerism शो हो रहा है, लेकिन किस बेस पे हम लोग बोल पा रहे हैं, इन दोनों कंपाउंड्स की ऑप्टिकल एक्टिविटी के बेस पे। मतलब क्या है कि ए वाले कंपाउंड की ऑप्टिकल एक्टिविटी इस प्रकार से है कि उसने प्लेन ऑफ पोलराइजेशन को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दिया और बी वाले की ऑप्टिकल एक्टिविटी क्या है कि उसने प्लेन ऑफ पोलराइजेशन को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर दिया। तो हुआ क्या, एक ही कंपाउंड के दो, दो से ज्यादा स्ट्रक्चर एग्जिस्ट कर रहे हैं, इसका मतलब isomerism हो गया। और हम इनको डिफरेंशिएट किस बेस पे कर रहे हैं, इनकी ऑप्टिकल एक्टिविटी के बेस पे। इसी वजह से इस टाइप के isomerism जो हमने ऑब्जर्व किया अभी है उसको बोला जाता है optical isomerism. I hope आपको बात क्लियर हुई होगी। मतलब अगर मान लीजिए इसको डिफाइन करने की कोशिश करें तो इसको कैसे बोल सकते हैं, यहाँ पर मान लीजिए हमारे पास कोई ऐसा एक ऐसा केमिकल कंपाउंड जो कि एक या एक से, एक से अधिक फॉर्म में एग्जिस्ट कर सकता है लेकिन उनका केमिकल फॉर्मूला एग्जैक्टली सेम हो और उन दोनों की ऑप्टिकल एक्टिविटी एक दूसरे जस्ट अपोजिट हो, या फिर बोल सकते हैं उनकी ऑप्टिकल एक्टिविटी जो है वो अलग अलग हो, तो इस प्रकार का isomerism को बोला जाएगा optical isomerism. तो I hope आपको बात समझ में आ रही होगी कि optical isomerism होता है वो किस प्रकार से पाया जाता है, किन कंपाउंड से पाया जाता है, ठीक है। चलिए आगे बढ़ते हैं और इनमें थोड़ा और डिटेल समझने की कोशिश करते हैं। तो हमने आपको एक बेसिक बता दिया कि optical isomerism क्या हुआ करता है, कितने प्रकार का होता है, इन कॉम्प्लेक्सेस को क्या बोलते हैं, कैसे ऑब्जर्व होता है, उसमें हम लोग समझने की कोशिश करेंगे इसको हम लोग कैसे डिटेक्ट कर सकते हैं।
उसके बारे में हम लोग जानने की इसमें कोशिश करेंगे। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। सो बच्चे देखिए, हमने आपको अभी बताया बिल्कुल कि मतलब कि अगर एक ही कंपाउंड के दो आइसोमर एग्जिस्ट करते हैं और जिनमें से एक कंपाउंड जो है वो प्लेनर पोलराइजेशन को राइट डायरेक्शन में या फिर क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है और दूसरा वाला जो है प्लेनर पोलराइजेशन को एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा है, तो वो दोनों optical isomerism कहलाएंगे। ठीक है, लेकिन अगर मान लीजिए इनके नाम के बारे में बात करें तो उनका नाम किस प्रकार से दिया जाएगा। देखिए जो जो optical isomerism प्लेनर पोलराइजेशन को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है उसको बोला जाता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी optical isomerism. समझ में आ रही है आपको बात है? एक ऐसा आइसोमर जो कि प्लेनर पोलराइजेशन को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है उसको बोला जाता है डेक्स्ट्रो रोटेटरी ऑप्टिकल आइसोमर, और इसको डिनोट किया जाता है डी से या फिर सिंपली प्लस साइन से। समझ में आ रही है आपको बात है? मतलब यहाँ पर क्या हो गया कि क्लॉकवाइज डायरेक्शन जो होती है उसको हम लोग पॉजिटिव लेकर चलेंगे। ठीक है, अच्छा अगर मान लीजिए हम इसके रेस्पेक्ट में इस वाले कंपेयर करें तो यहाँ पर देखिए अगर मान लीजिए ये वाला कंपाउंड जो है क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट कर रहा था तो ये वाला एंटी क्लॉकवाइज रोटेट कर रहा है। इसका मतलब इस वाले कंपाउंड को हम लोग माइनस साइन से शो करेंगे और इस वाले कंपाउंड का अगर नाम जानने की कोशिश करें तो इस वाले कंपाउंड का नाम होता है लीवो रोटेटरी कंपाउंड। ठीक है, और इसको स्मॉल एल से नोट किया जाता है। मतलब वो optical isomerism, वो optical आइसोमर है जो कि प्लेनर पोलराइजेशन को क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करता है उसको बोलते हैं डेक्स्ट्रो रोटेटरी आइसोमर, और जो कि एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन में रोटेट करेगा उसको बोला जाएगा लीवो रोटेटरी आइसोमर। अगर मान लीजिए याद करने के बारे में बात करते हैं, आप इनको याद कैसे कर सकते हैं? देखिए जो हम लोग जान रहे हैं कि जो एंटी क्लॉकवाइज डायरेक्शन जो होती है हमारे लेफ्ट साइड के लिए हुआ करती है, इसका मतलब एल फॉर लेफ्ट और एल फॉर लीवो रोटेटरी, मतलब कि जो कंपाउंड लेफ्ट साइड में प्लेनर पोलराइजेशन रोटेट करता है उस वाले कंपाउंड क्या बोलेंगे, लीवो रोटेटरी। और सिंपल सी बात है दूसरा वाला क्या कहलाएगा, डेक्स्ट्रो रोटेटरी कहलाएगा। समझ में आ रही है बात है? तो यहाँ तो ये तो यहाँ पर नाम के बारे में बात हो गई है। अब देखिए आगे आपको एक छोटी सी हम कंडीशन देने की कोशिश करते हैं। मान लीजिए अब देखिए आप लोग यहाँ पे एक चीज ध्यान रखिएगा, इसमें हम लोग किसी भी कंपाउंड को देखकर ये जज नहीं कर सकते हैं वो वाला कंपाउंड डेक्स्ट्रोरोटेटरी होगा कि वो लीवो रोटेटरी होगा। कभी कभार आपसे कोई भी क्वेश्चन पूछ सकता है, फिर कभी कभार सिंपली एक क्वेश्चन भी आ जाता है कि आपको एक ही कंपाउंड के दो आइसोमर अगर मान लीजिए बना कर दे देगा, पूछेगा कि इसमें से कौन सा डेक्स्ट्रो है कौन सा लीवो, तो आप ध्यान रखिएगा कभी भी किसी भी कंपाउंड को हम लोग ऑब्जर्व करके ये नहीं बता सकते हैं कि वो कंपाउंड डेक्स्ट्रोरोटेटरी होगा या लीवो रोटेटरी होगा। हाँ, हम लोग इतना तो पता कर सकते हैं कि वो ऑप्टिकली ऑप्टिकली एक्टिव होगा या फिर नहीं होगा, लेकिन अगर मान लीजिए उसको हम थोड़ा और प्रिसाइसली जानने की कोशिश करें कि वो हमारा आइसोमर जो है वो डेक्स्ट्रो है कि लीवो है, वो जानना इंपॉसिबल है। उसके लिए हमको हमने आपको पहले बताया भी था, एक उसका डेडिकेटेड डिवाइस होता है, इसको बोलते हैं हमने पोलरीमीटर है, हमको उसकी जरूरत पड़ेगी। उसके बिना हम लोग ये जज नहीं कर सकते हैं वाला कंपाउंड जो है वो डेक्स्ट्रो होगा या फिर लीवो होगा। तो आप ध्यान रखिएगा कि इस चीज को फिजिकली ऑब्जर्व करना नहीं चाहिए हम लोग को, हम लोग सिर्फ इतना बता सकते हैं कि वो वाला कंपाउंड जो है वो ऑप्टिकली एक्टिव है या नहीं है, देखकर हम लोग सिर्फ नहीं बोलेंगे कि वो डेक्स्ट्रो या फिर लीवो है। ठीक है, अच्छा अब दूसरी बात है इंपॉर्टेंट इस वाले में क्या हुआ करती है, अगर मान लीजिए हमारा डेक्स्ट्रो कंपाउंड जो है प्लेनर पोलराइजेशन को plus one point five degree rotate कर रहा है, और जो इसका मतलब क्या हो जाएगा, जो हमारा लीवो वाला कंपाउंड है वो भी one point five डिग्री ही रोटेट करेगा, बट इसका साइन जो होगा वो चेंज हो जाएगा। ध्यान रखिएगा आपको, मतलब इसका क्या है कि दो किसी भी एक कंपाउंड के अगर मान लीजिए दो optical isomerism है तो उनका जो रोटेट करने का जो डिग्री जो होता है उनका मैग्नीट्यूड इक्वल रहेगा, बस उनका साइन अपोजिट हो जाएगा। जो हमारा ए वाला आइसोमर है उसका डिग्री जो होगी पॉजिटिव में हम लोग लेकर चलेंगे और जो लीवो रोटेटरी वाला होगा बी वाला जो होगा उसको हम लोग माइनस में लेकर चलेंगे। समझ में आपको बात है? अच्छा, अब अगर मान लीजिए हमने ए वाले कंपाउंड को और बी वाले कंपाउंड को आपस में मिक्स कर दिया, मिला दिया, तो इसका मतलब क्या हो जाएगा, इन दोनों की ऑप्टिकल एक्टिविटी आपस में ऐड हो जाएगी। अब अगर मान लीजिए ये जो हमारे सामने दो वैल्यूज लिखी हुई है यहाँ पर है, ये दो वैल्यूज लिखी है, अगर मान लीजिए हम लोग इनको कैलकुलेट इनको को ऐड कर देते हैं क्योंकि उनका ज्योमेट्रिकल हम लोग निकालेंगे यहाँ पर, तो क्या निकलेगा, जीरो बन जाएगा। इसका मतलब क्या होगा, अगर मान लीजिए हम किन्हीं भी दो किसी भी सेम कंपाउंड के दो optical isomerism का आपस में मिला देते हैं तो एक ऐसा कंपाउंड बनेगा जिसकी ऑप्टिकल एक्टिविटी जीरो होती है। समझ में आ रही है आपको बात है? और ये जो हमारे पास प्रक्रिया बनी, हमने जो प्रोसेस अपनाया, मतलब कि हमने दो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स को आपस में मिला दिया है, इस प्रोसेस को बोला जाता है रेसेमाइजेशन। समझ में आ रही है आपको बात है? और यहाँ पर ये जो मिक्सचर बनेगा जाएगा, क्योंकि हम लोग जानते हैं कि हम लोग जब भी दो चीज मिलाते हैं तो मिक्सचर बनेगा, तो इस मिक्सचर को बोला जाएगा रेसेमिक मिक्सचर। क्या हमने आपको बताया कि अगर मान लीजिए किसी भी सेम कंपाउंड के दो ऑप्टिकल एक्टिविटी ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड्स को आपस में मिला देते हैं तो जो कंपाउंड्स जो बनेगा उसे कहेंगे रेसेमिक रेसेमिक मिक्सचर। और ये जो हमारे पास हमने प्रोसीजर अपनाया, जो मेथड हम लोगों ने यूज किया है, उसका नाम होता है रेसेमाइजेशन। समझ में आ रही है आपको बात है? चलिए आगे बढ़ते हैं। और स्टूडेंट्स आप लोग एक और बात ध्यान रखिएगा, यहाँ पर जो ऑप्टिकल आइसोमर जो होते हैं उनका एक और नाम यूज करा जाता है जिन्हें बोलते हैं हम लोग इनेंशियोमर। इनेंशियोमर भी एक काफी इंपॉर्टेंट टर्म है जो भी कभी कभार आप लोग शायद आपने सुना ना हो इस चीज के बारे में, लेकिन ऑप्टिकल आइसोमर जो होते हैं उनको इनेंशियोमर भी बोला जाता है। समझ में आ रही बात है? चलिए आगे बढ़ते हैं और देख लेते हैं कि वो कौन कौन से कंपाउंड होंगे जो कि ऑप्टिकली एक्टिव होंगे, या फिर हम लोग ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड को किस प्रकार से पहचान सकते हैं, उनको किस प्रकार से आइडेंटिफाई कर सकते हैं। ठीक है, चलिए आगे बढ़ते हैं फिर। सो बच्चों देखिए, सबसे बड़ी टिप आपको हम ये दे सकते हैं कि अगर मान लीजिए आपको पहचानना है कि कोई भी कंपाउंड हमको जो दिया गया है वो ऑप्टिकली एक्टिव होगा या नहीं होगा, मतलब वो optical isomerism शो करेगा नहीं करेगा, तो आपको सिर्फ इतना ध्यान रखना है, अगर किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के फॉर्मूला में कम से कम एक डायडेंटेड लिगेंड प्रेजेंट है, इसका मतलब वो optical isomerism को शो करेगा। हमने आपको क्या बताया कि अगर मान लीजिए किसी भी कॉम्प्लेक्स में कम से कम एक डायडेंटेड लिगेंड प्रेजेंट है, इसका मतलब वो optical isomerism शो करेगा। आपको एग्जांपल्स बताने की कोशिश करते हैं। लेट कर लीजिए हमारे पास ये कंपाउंड लिखा हुआ है C O E N whole thrice और इसके ऊपर चार्ज आ जाएगा, लेट कर लिया यहाँ पर थ्री पॉजिटिव आ जाएगा। तो देखिए हमने आपको बताया कि कम से कम एक इसमें डायडेंटेड लिगेंड होना चाहिए, लेकिन यहाँ पर तो तीन तीन लगे हुए, इसका मतलब है तो श्योरली optical isomerism शो करेगा। अब देखिए अगर हमने हमको ये चेक करना है कि किस प्रकार से isomerism शो करेगा, तो हमको एक काम करना पड़ेगा। सबसे पहला तो ये हमको यहाँ पे इसका स्ट्रक्चर ड्रॉ कर लेना है। स्ट्रक्चर किस प्रकार से होगा, देखिए हम लोग जानते हैं कि जो डायडेंटेड लिगेंड जो होते हैं वो दो दो बॉन्ड्स बनाया करते हैं मेटल एटम से। तो देखिए अगर मान लीजिए एक कंपा एक इसमें लिगेंड जो है वो दो बॉन्ड बना रहा है, इसका मतलब तीन कितने बनाएंगे, छह बनाएंगे, यानी कोबाल्ट जो यहाँ पे प्रेजेंट है, कोबाल्ट का कोऑर्डिनेशन नंबर कितना हो जाएगा यहाँ पर सिक्स हो जाएगा। यानी हम लोग ये तो इतना श्योर हो चुके हैं कि कोबाल्ट जो होगा वो उसका स्ट्रक्चर कैसा होगा, ऑक्टाहेड्रल इन शेप होगा। चलिए इसको भी ड्रॉ कर लेते हैं। मान लीजिए ये कोबाल्ट रहा यहाँ पर है, कोबाल्ट का मतलब हमको यहाँ पे इसमें कितने छह बॉन्ड ड्रॉ करने हैं, तो चार प्लेन में आते हैं और एक प्लेन के ऊपर और बाकी एक प्लेन के इसमें से नीचे आ जाएगा, ठीक है। हमको देखिए यहाँ पे तीन इसमें ई एन लगाने हैं, तो हम लोग इसको अरेंज कर लेते हैं। देखिए ये पहला ई एन, क्योंकि ये डायडेंटेट लिगेंड, इसका मतलब है दो बॉन्ड्स को कैरी कर लेगा, साथ में दूसरा वाला ई एन ये भी दो बॉन्ड्स को ले जाएगा, और ये तीसरा वाला ई एन जो है वो ऐसा लेगा। देखिए आपको यहाँ पे एक फैन टाइप का स्ट्रक्चर दिख रहा होगा, लेकिन आप लोग ध्यान रखिएगा हम लोग गलती कहाँ पर कर देते हैं, हम लोग इसको एक टू डी टू डी डायग्राम समझ लेते हैं। देखिए अगर मान लीजिए इसको आप टू टू डायमेंशनल इसको समझ लेंगे, इसका मतलब है फैन शेप बन जाएगा, लेकिन आप ध्यान रखिएगा ऑक्टाहेड्रल ज्योमेट्री जो होती है वो एक थ्री डायमेंशनल ज्योमेट्री होती है। इसका मतलब ये ज्योमेट्री जो हम लोग को जो दिख रही है ये एक प्लेनर मॉलिक्यूल की तरह से नहीं है, एक थ्री डायमेंशनल होगा, ठीक है। अब अगर मान लीजिए ये हमारा मॉलिक्यूल बन गया, हमने इसको ड्रॉ कर लिया है। अब ये जो हमने कंपाउंड बनाया है, इसका स्ट्रक्चर जो बनाया है, इसकी एग्जैक्ट हमको मिरर इमेज बनानी है। आप लोग को मिरर इमेज बहुत अच्छी आती होगी, आप लोगों को जूनियर क्लास में पढ़ा भी होगा सिमेट्रिसिटी वाले चैप्टर में। तो देखिए ये वाला कंपाउंड जो बना, अगर मान लीजिए हम लोग इसकी मिरर इमेज बनाने की कोशिश करते हैं, देखिए वो किस प्रकार से आएगी। फिर वही चीज स्ट्रक्चर तो इसका ऑक्टाहेड्रल ले जाएगा, इसमें चार बॉन्ड प्लेन में होंगे, एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर और एक बॉन्ड प्लेन के नीचे। अब अगर मान लीजिए इसके हम लोग मिरर इमेज के बारे में बात कर लेते हैं तो वो किस प्रकार से होगी। देखिए ये वाला बॉन्ड इस वाले हिस्से में आ रहा है, इसका मतलब अगला वाला यहाँ पर आ जाएगा। सिमिलरली ये वाला ई एन जो है वो इस वाले रेस्पेक्ट में आ जाएगा यहाँ पर, और ये वाला जो है वो इसके एग्जैक्टली इस वाले पोजीशन पे आ जाएगा, ठीक है। तो देखिए ये हमारा मेन कंपाउंड है और ये इसकी क्या है, ये इस वाले कंपाउंड की मिरर इमेज है। अब देखिए हमारा अगला काम क्या है, हमको इस वाले कंपाउंड का रियल स्ट्रक्चर जो मतलब रियल इमेज जो थी और मिरर इमेज को आपस में सुपर इम्पोज कराना है। अब देखिए सुपर इम्पोज का मतलब क्या होता है, मतलब एक दूसरे के ऊपर रख देना यहाँ पर है। और अगर ये वाला कंपाउंड जो है ये इसको एग्जैक्टली ओवरलैप कर देता है, बिल्कुल एग्जैक्टली ओवरलैप कर देता है, इसका मतलब ये वाला कंपाउंड optical isomerism को शो नहीं करेगा। समझ में आ रही है आपको बात है? मतलब अगर हमारा ये कंपाउंड जो है और उसकी मिरर इमेज आपस में एक दूसरे को एग्जैक्टली सुपर इम्पोज कर देते हैं, इसका मतलब ये कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव नहीं होगा। इसका मतलब हम लोग को क्या चाहिए यहाँ पर, ऐसा कंपाउंड चाहिए जिसको जिसका कंपाउंड और उसकी जो मिरर इमेज जो है आपस में कैसी हो, नॉन सुपर इम्पोजेबल हो। अगर आप मान लीजिए आप इस वाले कंपाउंड को इसकी मिरर इमेज से ओवरलैप करेंगे तो क्या हो जाएगा, देखिए यहाँ पर हम लोग जान रहे हैं ये वाला पोर्शन जो यहाँ पर कोई बॉन्ड नहीं आ रहा है, लेकिन जब आप इसको ओवरलैप कराएंगे तो यहाँ पर देखिए बॉन्ड आ जाएगा इस वाले में। सिमिलरली यहाँ पर बॉन्ड है इस वाले इसकी कंपाउंड की इमेज में, लेकिन जब इसकी मिरर इमेज में यहाँ पर इसमें बॉन्ड नहीं है, इसका मतलब क्या होगा, अगर आप इन वाली दोनों दो, इस वाली दोनों इमेज को, ये कंपाउंड की मेन इमेज जो है और ये जो मिरर इमेज जो है, अगर आप इसको सुपर इम्पोज कराएंगे, यानी कि ये एक दूसरे पर सुपर इम्पोज नहीं हो पाएंगे, दूसरे को ओवरलैप नहीं कर पाएंगी, ये वाली ये वाला कंपाउंड कैसा होगा आपस में, ऑप्टिकल आइसोमर होंगे ये वाले, ठीक है। मतलब क्या होगा, एक ऐसे कंपाउंड या फिर एक ऐसा कंपाउंड जिसकी इमेज और उसका मिरर इमेज जो है वो आपस में नॉन सुपर इम्पोजिबल होती हैं, ऐसे कंपाउंड्स को हम लोग ऑप्टिकली एक्टिव बोलेंगे। समझ में आ रही है आपको बात है? तो इसको बनाना आई थिंक काफी ईजी हो जाएगा आपके लिए। मतलब हम लोग क्या करना है, ज्यादा कोई खास करने की जरूरत नहीं है, हम लोग को सिर्फ उस कंपाउंड का स्ट्रक्चर बनाना है, उसकी मिरर इमेज बनानी है और हमको उसको आपस में ओवरलैप कर देना है। अब देखिए अगर मान लीजिए ओवरलैप करने के बारे में यहाँ पे बात आ रही है, तो देखिए ओवरलैप करने हम लोग गलती कहाँ पे करते हैं, आप लोग लेट कर लीजिए हमारे पास ये अपने दो हैंड्स हुआ करते हैं। अब अगर मान लीजिए आपसे बोला जाए हमारा जो लेफ्ट हैंड जो है उसकी इमेज क्या बनेगी जाकर के, उसकी मिरर इमेज क्या हो जाएगी। सिंपल सी बात, हमारा राइट हैंड जो होगा उस वाले में। अब अगर मान लीजिए आपसे इसमें बोलें कि आप इन दोनों को ओवरलैप कराएं, तो आप लोग ओवरलैप कैसे कराएंगे, एक दूसरे को ऐसे मतलब उल्टा करके कराना नहीं, लेकिन मतलब कि जैसे यहाँ पर बात कर रहे हैं हम लोग हैं तो जैसे रखे हुए इनको वैसे ही ओवरलैप कराना है, मतलब इनको एक फ्लिप नहीं करना है, जैसे इनकी इमेजेस रखी हुई हैं इनको एग्जैक्टली वैसे ही ओवरलैप कराना है। समझ में आ रही है आपको बात है? तो I hope आपको क्लियर हो गया होगा किस प्रकार से हमको पहचानना है कि कोई भी ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड जो होता है वो किस प्रकार का isomerism शो करता है, उसको डिटेक्ट कैसे कर लेना है। सिंपल से तरीका बता दिया आपको। पहली बात तो उसका स्ट्रक्चर लिख लीजिए और उसकी मिरर इमेज बना लीजिए। अगर वो एक दूसरे पे नॉन सुपर इम्पोजिबल आ रही है, इसका मतलब वो कंपाउंड कैसा होगा, ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा। और दूसरी में आपको टिप क्या यहाँ पर दी है, टिप यहाँ पर ये है कि अगर मान लीजिए किसी भी कॉम्प्लेक्स कंपाउंड के फॉर्मूला में कम से कम एक डाइडेंटेट लिगेंड आ रहा है, इसका मतलब वो ऑप्टिकली एक्टिव कंपाउंड होगा। समझ में आ रही है आपको बात है? तो ये तो मान लीजिए बात हो गई इसमें अगर तीनों के तीनों हमारे पास डाइडेंटेट लिगेंड प्रेजेंट होते हैं। अब देखिए चलिए आगे बढ़ते हैं, एक छोटा सा इसका एक और एग्जाम्पल होता है, उसको हम लोग समझने की कोशिश करते हैं, ठीक है। सो स्टूडेंट्स देखिए नेक्स्ट और हमारा शायद आज का लास्ट टॉपिक जो बन रहा है करके है, उसका नाम है यहाँ पर देखिए मैं आपको लिख भी देते हैं C O E N whole twice और सी एल टू। अब लेट कर लीजिए हमारे पास ये वाला कंपाउंड दिया गया है इस वाले में है। अब यहाँ पर हमको क्या दिख रहा है, यहाँ पर इसमें तीन नहीं लेकिन कम से कम इसमें दो तो लिगेंड अवेलेबल है, इसमें दो हंड्रेड लिगेंड अवेलेबल है इसमें, यानी ये वाला कंपाउंड भी ऑप्टिकली एक्टिव होगा, ये तो श्योर बात हो गई इसमें। अब देखिए हम लोग अगर इसके स्ट्रक्चर ड्रॉ करने की कोशिश करते हैं तो हमने आपको शायद इस वाले में पढ़ाया भी होगा, आप लोगों ने ध्यान से अगर पढ़ा होगा इस चीज़ के बारे में। हम लोगों ने जब ज्योमेट्रिकल isomerism पढ़ा था तो ये वाला टाइप देखिए M A two B two type octahedral complexes में, जहाँ पर ए जो हमारा कंपाउंड जो है वो डाइडेंटेट लिगेंड हुआ करता था। अगर आपको याद नहीं तो हम आपको यहाँ पर बनाकर भी दिखा देते हैं इस चीज़ के बारे में। देखिए पहली बात तो ये वाला कंपाउंड जो होगा वो सिस ट्रांस isomerism शो करेगा, किस प्रकार से करेगा हम लोग पहले वो जानने की कोशिश करते हैं। देखिए पहली बात तो ये जाहिर सी बात है ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स चार बॉन्ड यहाँ से आएंगे और दो यहाँ से आएंगे, इसका मतलब इसका कोऑर्डिनेशन नंबर छह है और छह कोऑर्डिनेशन नंबर जो होता है उसमें हर हाल में हमारे पास ऑक्टाहेड्रल कॉम्प्लेक्स ही बनेगा जाकर के, ठीक है। अब अगर मान लीजिए सबसे पहले हम लोग बात कर लेते हैं इसके सिस आइसोमर के बारे में, तो लेट कर लीजिए हमारे पास ये पहला क्लोरीन है और ये दूसरा क्लोरीन है, और जाहिर सी बात है हमारे जो बाकी बचे हुए इसमें जो ई एन जो है वो ये बची हुई दो पोजीशंस को ऑक्यूपाई कर लेंगे यहाँ पर कुछ इस प्रकार से यहाँ पर, ठीक है। अब अगर मान लीजिए हम लोग इस वाले कंपाउंड के यहाँ पे मिरर इमेज बनाने की कोशिश करते हैं यहाँ पर, तो कैसे बनेगी, कोबाल्ट, यहाँ पर भी इसमें छह बॉन्ड्स आएंगे, चार प्लेन में और एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर एक बॉन्ड प्लेन के नीचे आएगा। अब अगर मान लीजिए हम लोग इसकी एग्जैक्टली मिरर इमेज बना रहे हैं, इसका मतलब ये वाला क्लोरीन जो है इसकी इक्विवेलेंट पोजीशन ये हो जाएगी, इस वाले के लिए सिमिलरली जो हमारे पास दो ई एन जो है उनकी पोजीशन भी कुछ इस प्रकार से आ जाएगी। अब अगर मान लीजिए ये कंपाउंड की इमेज है और ये इसकी मिरर इमेज है, अब अगर हमें इन दोनों को ओवरलैप कराएंगे तो क्या ये एक दूसरे को ओवरलैप कर पाएंगे? आप लोग ध्यान से देखिएगा थोड़ा। देखिए अगर मान लीजिए यहाँ पर देखिए यहाँ पर ये क्लोरीन तो मान लीजिए ओवरलैप कर जाएगा, लेकिन यहाँ पर देखिए ये जो ई एन का बॉन्ड जो बन रहा है, जिस जगह पर जिस पोर्शन में वाला बॉन्ड बन रहा है वहां पर अगले वाले कंपाउंड में गैप आ रहा है। सिमिलरली यहाँ पर इस वाले कंपाउंड में बॉन्ड बन रहा है लेकिन यहाँ पर इसमें गैप आ रहा है। और सबसे बड़ी बात, इस वाले बॉन्ड पर यहाँ पे क्लोरीन अवेलेबल है और इस वाले में यहाँ पर ई एन अवेलेबल है। समझ में आ रही है आपको बात है? इसका मतलब ये वाला कंपाउंड भी जो होगा, इसकी इमेज और इसकी मिरर इमेज जो है वो आपस में नॉन सुपर इम्पोजिबल होगी, यानी ये वाला कंपाउंड भी ऑप्टिकली एक्टिव होगा। समझ में आ रही है आपको बात है? मतलब मैंने आपको पहले बता रखा है, अगर मान लीजिए कोई भी कंपाउंड की इमेज और उसकी मिरर इमेज आपस में नॉन सुपर इम्पोजिबल होते हैं, इसका मतलब वो वाला कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होगा। समझ में आपको आ, आ रही है आपको बात है? मतलब क्या है, इस वाले कंपाउंड का जो सिस आइसोमर जो होगा, सिस आइसोमर के बारे में हम लोग बात कर रहे हैं, यानी वो वाला कंपाउंड ऑप्टिकली एक्टिव होगा। हमने देखिए यहाँ पे थोड़ा सा इस वाले में थोड़ा सा इसमें फोर्स भी किया है पर है कि सिस आइसोमर ही क्यों। अब देखिए अगर मान लीजिए इसका हम लोग ट्रांस आइसोमर बनाने की कोशिश करते हैं, देखिए वो कैसा बनेगा जा करके, तो ये कोबाल्ट रहेगा। ये पहले अगर हमने आपको पीछे बताया भी था कि अगर मान लीजिए हमको सिस ट्रांस बनाना है तो उसमें से किसी भी एक क्लोरीन की पोजीशन जो होती है उसको हम लोग को कांस्टेंट कर देना है, दूसरे वाले क्लोरीन को हम लोग को चेंज कर देना है। तो देखिए हमने अगर मान लीजिए हम लोग इस वाले क्लोरीन को यहाँ पे कांस्टेंट कर देते तो अगला वाला क्लोरीन जो है उसको नीचे लगा दे रहे हैं, ये हमने अगला वाला क्लोरीन जो हमने उसको यहाँ पे लगा दिया है। तो देखिए बाकी बचे बॉन्ड कहाँ पर हो जाएंगे, चार बॉन्ड जो प्लेन जो है उनको ई एन ऑक्यूपाई कर लेगा। समझ में आ रही है आपको बात है? देखिए ये इसका स्ट्रक्चर बनेगा जाकर के। अगर मान लीजिए हम लोग इसकी मिरर इमेज बनाने की कोशिश करते हैं, देखिए वो कैसा बनेगा, कोबाल्ट बीच में आएगा, साथ में ये चार बॉन्ड प्लेन में होंगे, एक बॉन्ड प्लेन के ऊपर एक बॉन्ड प्लेन के नीचे। कहने का मतलब क्या है, ये कंपाउंड की इमेज और इसकी जो मिरर इमेज जो है वो एग्जैक्टली सेम आएगी, उसमें कोई भी डिफरेंस दोनों में नहीं नजर आएगा। और अगर सिंपल सी बात, अगर इनकी इमेज सेम है तो अगर इन दोनों को ओवरलैप कराएंगे, इन दोनों को सुपर इम्पोज करवाएंगे, यानी एक दूसरे को एग्जैक्टली ओवरलैप कर देंगे। कहने का मतलब क्या है, यहाँ पर हमारा जो ट्रांस आइसोमर जो बना है उसकी इमेज और उसकी जो मिरर इमेज जो है, अगर मान लीजिए उसको हम सुपर इम्पोज कराएंगे जाकर के, तो वो एक दूसरे को एग्जैक्टली सुपर इम्पोज कर देगा। इसी वजह से ये वाला कंपाउंड जो होगा वो कैसा होगा, नॉन ऑप्टिकली एक्टिव हो जाएगा, यानी ये वाला कंपाउंड जो होगा वो optical isomerism शो नहीं करेगा। तो आपको ध्यान रखना है, अगर मान लीजिए इस प्रकार का कोई जनरल फॉर्मूला वाला कंपाउंड हमारे पास आता है जिसमें दो राइट हैंडेड लिगेंड लगे हुए होते हैं, तो उस वाले कंपाउंड वहां पर क्या होगा, optical isomerism शो होगा, लेकिन किसमें, जो उस वाले कंपाउंड का सिस ज्योमेट्रिकल isomerism जो होगा उस वाले में optical isomerism शो होगा। लेकिन अगर मान लीजिए बात करते हैं ट्रांस आइसोमर के बारे में, तो वहां उस वाले केस में वहां पर optical isomerism वहां पे शो नहीं हो पाएगा। तो I hope आपको बात क्लियर हो गई होगी यहाँ पर कि किस प्रकार से optical isomerism हम लोग को डिटेक्ट करना है। तो स्टूडेंट्स आज के lecture में इतना ही। हम लोगों ने जाना कि ऑप्टिकल ऑप्टिकल एक्टिव compounds क्या क्या हुआ करते हैं, उनको कैसे डिटेक्ट करना है, और उनके बारे में हम लोगों ने जानने की कोशिश भी की है कि वो किस प्रकार से बनते हैं, उनके पीछे का रीजन क्या हुआ करता है। ठीक है, तो स्टूडेंट्स आज के lecture में बस इतना ही, मिलेंगे आपसे नेक्स्ट lecture में। तब तक के लिए वीडियो को लाइक कीजिए, शेयर कीजिए, सब्सक्राइब भी कीजिएगा चैनल को। Thanks for watching my video.